Once again welcome back in my YouTube channel. दोस्तों मैं हूं Akash Pandey और आप देख रहे हैं Unique Civil and make yourself unique. दोस्तों आप सबकी एक क्वेरीज थी, अभी व्हाट्सएप पे मैं कई दिन से देख रहा था, कॉमन क्वेरीज आ रही थी कि सर IS code में क्या पढ़ें, और बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये, इसलिए मैंने सोचा क्यों ना इसके लिए मैं एक वीडियो बनाऊं और थोड़ा सा ब्रीफ में जाके इंट्रोड्यूस करूँ इसको। सो प्लीज़ इसको वीडियो को लास्ट तक देखना, जिससे कि आप जब ज़्यादा टाइम तक वीडियो को देखते हो तो मेरा इंटरेस्ट आता है कि मैं ज़्यादा से ज़्यादा एजुकेशन टॉपिक्स आपके पास लेके आऊँ। और साथ ही साथ मेरा एक चैनल है Akash Pandey ब्लॉग, उस पर मैं अपनी जर्नी को शेयर करता हूँ। सो अगर थोड़ा भी आपको मेरे जर्नी से इंटरेस्ट है या कुछ लर्निंग लेना चाहते हो तो Akash Pandey ब्लॉग को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दिया है, अभी अभी उस पर एक वीडियो आया है, जाके जरूर देखना। What I learn from train to flight journey के बारे में मैंने शेयर किया कि मैंने क्या सीखा इसके बीच में, डेफिनेटली आपको ये पसंद आएगी। तो जो दोस्तों चलिए बात करते हैं हम लोग IS code पे। तो पहले तो हमको पता होना चाहिए कौन कौन सा IS codes हमें पढ़ना चाहिए। तो यार IS code तो बहुत ढेर सारे हैं, बट जो इंपॉर्टेंट रूल्स प्ले करते हैं वो IS 456, IS 800, IS 875 के पांचों पार्ट और IS 1893, IS 13920 1993 ductile detailing के लिए, और IS 1893 seismic के लिए, IS 875 dead load, live load, wind load, seismic load, dead load, live load, wind load और स्नो लोड और लोड कॉम्बिनेशन के लिए, 800 फॉर steel स्ट्रक्चर और 456 फॉर rcc structure. तो ये सारे इंपॉर्टेंट IS code है जो आपको कम से कम आने चाहिए। फिलहाल तो बहुत है बट इतने आने ही चाहिए। तो अब इसके लिए क्या कर सकते हैं, क्या क्या पढ़े, क्योंकि आप जब पढ़ते हो इतना बोरिंग टर्म्स में IS code से दिया हुआ है। मेरी कोशिश है कि कभी अगर मुझे टाइम मिला तो मैं उसको थोड़ा सा इंटरेस्टिंग बनाऊंगा, एक वर्कबुक टाइप का, और उसको आपके साथ प्रेजेंट करूंगा। बट उसके लिए बहुत टाइम लगेगा, क्योंकि मुझे पता है कि IS code को अभी मैं भी पूरा नहीं समझ पाया हूँ। मैं आपको कॉन्फिडेंस के साथ बोल सकता हूँ क्योंकि हर एक लाइन में बहुत टर्म्स हैं, लेकिन हम कर क्या सकते हैं। मैंने एक शॉर्ट नोट्स बनाया हुआ है किसका किसका, IS 875 का, सॉरी IS 456 का और IS 800 का। लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दे रहा हूँ, उसको तो बैठ के आप पढ़ जाओ, क्योंकि वो मैंने निचोड़ निकाला है उसमें से कुछ टर्म्स में, और ऑलरेडी उस पर वीडियोस भी बनाया है। तो वीडियो फॉर्म में पढ़ना है तो यूट्यूब पर सर्च कर लो बाय Akash Pandey IS 456। और अगर आप खुद से बुक्स पढ़ना चाहते हो, PDF पढ़ना चाहते हो, तो मैं PDF share कर दे रहा हूँ यहाँ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। चलिए उसके साथ आप कैसे IS code को पढ़ें आगे। तो यार IS code को स्पेशली मत पढ़ो, जो मैंने शॉर्ट नोट्स दिया इसको पढ़ लो। इसके बाद आप मैनुअल डिजाइन ओपन करो। मैनुअल डिजाइनिंग जब आप ओपन करते हो, बीम का मैनुअल डिजाइन आपके पास बुक होगी, या फिर आप देख सकते हो गूगल पे भी बहुत से लोगों ने सॉल्व किया होगा। मैनुअल डिजाइन को जब पढ़ते हो तो वहां पे बताता है आपको, जब कोई फॉर्मूला लेता है बताता है क्लॉज नंबर this. आपको क्या करना है, वहां पर IS code open करना है और उस क्लॉज को पढ़ना है। अब होगा क्या कि उस बीम के न्यूमेरिकल से वो वाला क्लॉज आपका एकदम क्लियर हो जाएगा। डन। फिर गए आप दूसरा, जैसे मान लो कि आपको AST निकालना है। अब AST के निकालने के AST का फॉर्मूला क्या है, page number this, clause number ये, जाके आपने देखा। अब आपका क्या हो गया, वो क्लॉज क्लियर हो गया आपका IS code में। फिर गए LD, left double length, क्या है उसका फॉर्मूला, 0.87 FI4 tau BD, right. तो अब ये कौन से पेज नंबर पे है, कौन से क्लॉज में है, ओके, यहां गए आपने सर्च कर लिया और आपको वो चीज क्लियर हो गया।
तो कैसे पढ़ना है IS code समझ में आ रहा है आपको? कॉलम के लिए अपने डिजाइन करने के लिए बैठे आप, बहुत ढेर सारे न्यूमेरिकल्स हैं, मैं खुद भी लेके आने की सोच रहा हूँ कि जल्दी से मैं मैनुअल डिजाइन ले आऊँ। सॉरी यार, क्या हो रहा है, पीपीटी बनाने को टाइम नहीं मिल पा रहा है। तो उसको आप लेके आओ, रीड करो और उसमें क्लॉज नंबर देखो और उस क्लॉज नंबर से उस IS code पे जाओ और आप फटाफट देख लो। जैसे मैं बोलूँ कि सेस्मिक जोन इंडिया में कितने हैं। अब आप अगर IS code से पढ़ोगे तो आप कंफ्यूज रहोगे, ऐसे तो आपको पता है 4 सेस्मिक जोन है, 2 3 4 5। क्लॉज नंबर देखा आपने यहाँ पे, इतने वाले क्लॉज नंबर पे जाओ फटाफट वहाँ पे देख लो, इन जोन के बारे में पढ़ लो, कौन से जोन में ज़्यादा रिस्क है, कौन से जोन में कम रिस्क है, कौन से जोन में बहुत ज़्यादा रिस्क है, पढ़ लोगे। इसी तरीके से आप IS 800 में गए और आपने IS 800 को आपको पढ़ना है। अब आपने खोला IS 800 को, स्टार्टिंग में मैं भी खोलता था लगता था क्या खोल दिया, मेरे को समझ नहीं आता था। आपको डैम्पिंग रेशियो पढ़ना है। डैम्पिंग रेशियो को मैंने शॉर्ट में करके दिया हुआ है ऑलरेडी आपको यहाँ पे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, बट उसको अगर देखोगे तो आप बुक में आपने पढ़ा, क्लॉज नंबर पढ़ो और जाके वहां पे देखोगे तो आपको मजा आएगा कि अच्छा इतना कुछ है डैम्पिंग रेशियो में। मुझे भी डैम्पिंग रेशियो केवल 2% पता था, बट हर एक तरह के स्ट्रक्चर्स के लिए अलग अलग डैम्पिंग रेशियो होता है। ये टर्म कई लोगों को नहीं समझ आ रहा हो तो थोड़ा एक्सप्लेन कर देता हूँ। डैम्पिंग रेशियो मतलब वाइब्रेशन झेलने की कैपेसिटी, कितना डैम्प हो सकता है आपका स्ट्रक्चर। तो बाय डिफॉल्ट rcc आपका 5% हो सकता है, steel 2% हो सकता है, बट इसके अंदर भी बहुत से क्लॉज हैं। ब्रेसिंग्स हैगी तो कितना परसेंट हो सकता है, और ब्रेसिंग्स नहीं है तो कितना परसेंट। तो आप जाके उसको ये जो मैं दे रहा हूँ इसको कंटेंट को पढ़ लेना तो आपको क्लियर हो जाएगा ये चीज़। इसके बाद आगे चलते हैं। अब आपने दूसरा जैसे कि न्यूमेरिकल लिया आपने फुटिंग डिजाइन के लिए, फुटिंग के डिजाइन के लिए आपको रेनफोर्समेंट का परसेंटेज कितना रखना है, ठीक है। अब उसके लिए आपने क्लॉज नंबर पढ़ा कि ये क्लॉज नंबर है, ओके, आप IS 456 सामने रखो, फटाफट उस क्लॉज पे जाओ और उस क्लॉज को पढ़ लो। सो आपको IS code को एग्जैक्टली लेके पढ़ना नहीं है, वो आपको किताब नहीं है, वो बुक नहीं है, वो क्या है, वो कोड है। तो कोड को कैसे पढ़ना है, आपका जहां पे यूज में है वहां पे जाके उस क्लॉज नंबर को देख के पढ़ डालो। आपको देखना है कि कौन से बिल्डिंग के लिए डायनेमिक एनालिसिस करते हैं। अब पेज नंबर मुझे भी याद नहीं है, क्लॉज मैंने पढ़ा है तो मुझे याद है कि 40 मीटर्स के ऊपर है बिल्डिंग, तो आपको क्या करना है, डायनेमिक एनालिसिस वहां पे करना है। तो आपने क्लॉज देखा वहां पे और क्लॉज देख के फटाफट जाके वहां पे पढ़ लिए। सो आपको क्या करना है, आपको बस अपना न्यूमेरिकल सॉल्व करना है, बीम, कॉलम, फुटिंग, स्लैब, और स्लैब के साथ स्लैब में 1 बे 2 बे और फुटिंग में सारे टाइप्स की फुटिंग कोशिश करो, कवर कर लो। एटलीस्ट आपको कंबाइंड और आइसोलेट तो आना चाहिए, और पाइल आ गया तो वेल एंड गुड, बहुत ही अच्छी बात हो जाएगी। तो ये अगर आप कोड्स को पढ़ोगे, कोड को पढ़ने से पहले आप अगर इनको पढ़ोगे और इनके थ्रू कोड पर जाओगे तो डेफिनेटली बहुत ज़्यादा समझ में आएगा आपको और बहुत ही ज़्यादा हेल्प हो जाएगा। बाकी जो शॉर्ट नोट्स है, जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, वो मैं यहाँ पे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको पीपीटी शेयर कर दे रहा हूँ। उस पीपीटी को पढ़ लो तो आपको जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो तो तुरंत कवर हो जाएंगे। इंटरव्यू के लिए तो आप प्रिपेयर हो जाओगे। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और आप चाहते हो कि किसी IS code को, फिलहाल IS 456 और IS 800 को मैंने एक्सप्लेन किया हुआ है ऑलरेडी, बट अगर आप चाहते हो कि 875 और IS 1893 को भी एक्सप्लेन करूं तो नीचे यहाँ पे कोड का नाम जरूर लिख के भेजना। आपको दूसरा भी कोई कोड नहीं समझ आ रहा है तो कोड लिख के जरूर भेजना। ज़्यादा कमेंट रहे तो डेफिनेटली मैं कोशिश करूंगा कि उस वीडियो को जल्दी से जल्दी आपके साथ शेयर करूँ। आपको समझ में आ गया होगा IS code कैसे पढ़ना है। So thank you so much for watching this video once again. जय हिंद, जय भारत।